कर दो एक कु ए को रीजितды गाह CH depth परकस है ति मॉनिटर डा ब्रॉक ट्रकर आप की रहे तो ड्रक लगा कि नहीं लगी रहेगी तो ब्लॉक सेक्षन को मॉनिटर करना मुश्किल है इस लिएक के साथ SSDAC को combine किया गया है तो आपका जो SSDAC है जरूरी नहीं है कि sale company का हो single section digital axial counter भी हो सकता है या फिर आपका HASSDAC high availability single section digital axial counter भी हो सकता है single section digital axial counter का purpose क्या है कि number of vehicle इन होता है तो number of vehicle आउट होने पर आपको बताएगा कि हमारा section clear है कि occupied है यानि कि block section में कितनी vehicle एंटर किया यानि कितना axle इन हुआ अगर उतना axle आउट होता है तभी आपका section clear होगा और इसको जो final relay है इसका final relay क्या है location में आपको वी आर मिलेगा रियर रू में क्या मिलेगा वी पी आर मिलेगा तो वी पी आर के फ्रंट कॉंटेक्ट से UFSBI में circuit को प्रूब किया है line clear में या फिर section closing में देखिए axle counter का benefit क्या है monitor very long track section जैसे कि मैंने बताया कि ये block section में लगा रहे हैं तो ये इसके क्या है कि मैं बहुत लंबट track section को monitor कर रहा हूं यानि कि block section आप जानते हैं 7 km, 8 km, 10 km का length का block section होगा तो ये track काफी lengthy है इसको monitor करने के लिए हम axle counter का use करेंगे last vehicle check is done automatically कल मैंने आप लोग को बताया था कि गाड़ी आने के बाद UFSBI में आपको कुछ close करने के लिए जरूरत नहीं है station master close करने के लिए equipment के पास नहीं जाएंगे जबकि पहले क्या था block instrument अगर लगा हुआ था चाहे आप SG के बात करें चाहे निल स्वाल टोकन या टैबलेट टोकन या फिर handle type डाड़ो टाइप instrument तो इसमें क्या था कि हमें manually block handle को close करना पड़ता था line close दाना पड़ता था यहां पर क्या है last vehicle check is done automatically और उसके बाद section भी automatically clear हो जाता है यानि कि last vehicle check करने की जुरूबत है last vehicle कैसे check करते थे station master जाके देखेंगे कि last vehicle यानि guard जो train आ रही है उसमें last vehicle last vehicle को identify करने के लिए एक board लगा रहता है LV का board लगा हुआ होगा तो last vehicle check करना बहुत जरूरी था अगर आप block section को close कर रहे है लेकिन यहां पर last vehicle check करने की जरूबत नहीं है no effect due to ballast resistance तो यहां पर ballast resistance का प्रभाव नहीं पड़ेगा जबकि यही आपका DC track circuit है तो ballast resistance बढ़ने से और घटने से आपका जो relay है उसके उपर असर पड़ता है अगर ballast resistance ज़्यादा है तो आपकी voltage high मिलेगी और ballast resistance कम है तो आपकी drop ज़्यादा होगी और relay drop हो जाता है या voltage कम आएगी relay के पास error free operation over large temperature range यहां पर temperature का effect नहीं पड़ेगा SSDAC के उपर क्योंकि इसका range काफी दिया गया है minus से लेकर के आपका plus minus में जब temperature जाएगा उसमें भी actual counter कम करेगा और अगर बहुत ज़्यादा heavy temperature आया तो 70 degree तक भी इसे problem नहीं होता है train detection on rusted, sanded and water locked rail train को कहीं भी detect किया जा सकता है अगर आपका rail rusty है जैसे DC track circuit में क्या होता है कि अगर आपका track circuit यानि कि rail rusty है तो कभी-कभी detect नहीं हो पाता है track vehicle track occupied है कि नहीं है वो detect नहीं हो पाता है क्योंकि rusted हो जाता है sanded, water, जहांपे पानी है तो वहांपे क्या होता है DC track circuit फेल हो जाता था यह आपका axle counter फेल नहीं होगा immune to traction return current तो traction return current से भी यह immunity है इसकी immune है SSD AC का और features क्या है इसको 90R में 52 kg में 60 kg में किसी भी भी लगाया जा सकता है और जो wheel को detect करेगा वो सिर्फ और सिर्फ 400 mm डाइमेटर जो wheel का diameter होगा उसका diameter एगर 400 mm से उपर है तभी उसको detect करेगा नहीं तो detect नहीं करता है इसलिए प्रॉली आने जाने से भी failure नहीं होता है उसके बाए track clear और occupied का indication दोनों station पर मिलेगा microprocessor क्या है two out of two architecture two out of two decision का है उसमें दो CPU card है दोनों अगर output same निकाल लेंगे तभी system okay होगा section clear होगा नहीं तो system failure mode में चला जाएगा decision based on four out of four logic four out of four logic कहने का क्या मतलब है कि दो CPU आपका एक station पर और दो CPU दूसरे station पर तो चार हो गया ना तो इसी क्लिए यहां पर decision based on four out of four logic लिखा हुआ है कि दोनों CPU अगर decision proper देंगे तभी आपका clear होगा इसके बाद इसमें error display लगा हुआ है जिससे कि आप identify करेंगे कि क्या error है तो सबसे पहले आपको देखना है कि ssdac दिखता कैसे है क्योंकि हो सकता है कुछ लोग ने देखा नहों तो मैं पहले आप लोग को दिखाना चाहूंगा कि बाद में हम दूसरी बात करेंगे हैं कि आप है कि देखिए का evaluator है कुछ लोगों कुछ लोगों ने देखा कुछ लोगों ने नहीं देखा कुछ ने नहीं देखा है पहले यह बता है यह किपमेंट को किस ने नहीं देखा है या कुछ नहीं जानते इसके बारे में अनिल कुमार बानुपटताप कपिल मनेश सचीन सतीस उपेंदर किसी ने नहीं देखा हो बता हुए भी इंस्टाल हुआ है ठीक है इसलिए पूछता हूँ ना कि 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 लोगों को कितना पता है तो पिर उस अनुशार से मैं और बताऊंगा आपको पता चला कि आप लोगों सब पता है तो प्र बेसिक से स्टार्ट करूं तो कोई मतलब नहीं रहेगा और जिसको बिल्कुल नह जो है इससदी का एवेल्युएटर इसको एससदी यूनिट भी बोलते हैं तो यहां पर देखें दो सीप्यू कार्ड है और नम्मर फॉर इसमें सीप्यू कार्ड है तो जो आपका एड़ाएगा यूफास्पी आए के साथ में जो एकसि काम करता है वो कैसे और कहां लगा रहेगा तो एक SSDC आपका देखिए एडवांस जहां पे हैं एडवांस के जस्ट आगे एक लोकेशन होगा वहीं पर इसको इसको इस्टॉल किया जाएगा क्यों क्योंकि आपका एडवांस लेके होम ंत ऑप का सेक्शन जो है उसको एससषड़ से मौनीटर करेगा Each जो हैक यूनेट आपका एडवांस के पास ला एगा और एक यूनेट होम के पास रहेगा ओसके वांद यह यू स करेंद लोकेशन बॉक्स कों पर इसके बादर यू क्वाइशत और बॉक्सता रहाईश से रहने के रिले बॉक्स और सब्सक्राइब ज्या कि यह लोकिशन में रहने गया और रेले लगी राती है वह एक भॉक्स में रहेगा और क्या रहेगा आपके track से जो transmitter coil और receiver coil है वो रहेगी देखिए कैसा रहेगा यह देख रहे हैं यहां पर इसमें क्या है कि कि यह जो है आपका transmitter coil है यह transmitter है और यह receiver है कि यह receiver है और यह transmitter है तो आपका transmitter और receiver कहां लगा रहेगा रेल के साथ लगा हुआ होगा और location में क्या रहेगा एससडीसी का यूनिट लगा होगा तो यह एक station पर रहेगा यानि कि advance के पास में और इसी तरह आपका जो होम सिगनल है वहां पर भी एक एससडीसी यूनिट लगा रहेगा और transmitter coil receiver coil रेल में फिक्स होंगे तो जीस रेल में यानि कि आप एडवांस से गाड़ी भेज रहे हैं तो इडवांस से जब गाड़ी जा रही है तो लेफ्ट साइट अगर रेल में आपने जगा भी फिक्स करना है कि यो कि फिक्स करना है कूकि जो कि फिक्वेंसी है क्वैंटीवण एड़इटी किल मेंनख्य इसकी कि की स्कुझ takingол है तो आप adapter कृणं और रिसीवर कृण बावांस के पास किया तो सेम रेल के जाते हुए फों पर यहां पर जाएगे वहां भी रेफटरंट साइट में कि इसको इस्टॉलेशन करें गए है कि अब इसमें काट जो होती है कौन कौन सी काड़ यह कि देखिए यह जो इवेलुएटर है इसमें टोटल आठ काड़ है एक से लेके आठ काड़ देखिए नीचे भी लिखा हुआ है और आपकी काड़ के उपर भी लिखा हुआ है SCC C C C 1 नीचे काड़ का नाम लिखा हुआ है कि कौन सा काड़ गाड़ काड़ काड़का है एस्सक्राद कि सिग्नल कंडिशनिंग चाड़ 1仏 काड सिगनल कंडिशनीं काड़ यह कब काड क्वान सा सीगनल कंडिशनींस काड़ नमबर टू को का अंत Ona काड़ नमबर consig का सब्सक्सक्रालीघा कि जो क्ट्रांस्मिटर रहे स्ट्र को 1 और को 9 cm से मिलें ये आपको ACC card से ही जाएगी यानि कि transmitter के लिए जो frequency निकलेगी 21 and 23 kHz और जो आपकी voltage जाती है कितनी voltage मिलती है आसे 60 volt transmitter के लिए आप देखेंगे तो 60 volt मिलेगा जो वो frequency जाती है यानि कि per transmitter 30 volt है 2 transmitter है तो 60 volt जो आपका ACC card है यह आपकी frequency भी transmit करेगा और आपकी transmitter coil को voltage भी देता है तो 60 volt AC आपको मिलेगा और receiver coil क्या करेगा voltage receive करके आपको वापिस ACC card 1 को देगा और ACC 2 को देगा यानि ACC 1 card है 21 kHz के लिए और ACC 2 card है 23 kHz के लिए तो दोनों card है आप ACC यानि signal conditioning card 1 signal conditioning card 2 तो signal conditioning card 1 का काम क्या है यह 21 kHz का frequency dispatch भेजेगा यहां से और receiver के द्वारा लेगा और signal conditioning card number 2 23 kHz की frequency भेजेगा और receiver से वापिस इसमें आता है signal conditioning card में इसके बाद में क्या होगा signal conditioning card से आप देखने की card अंदर में कनेक्टेड है इंटर्नली कनेक्टेड है तो उसमें क्या होगा ट्रांस्मीट किया और receive किया तो ट्रांस्मीट किया और receive किया तो जो information है उसने central processing unit यानि MLB1 और MLB2 दोनों को दिया यानि कि आपका ACC1 और ACC2 दोनों की information MLB1 और MLB2 दोनों को जाती है यहां पर देखेंगे तो कुछ indications दिया हुआ है जैसे ACC1 का भी देखेंगे तो देखेंगे ऊपर में red and black दो test point दिये गए है तो आपको maintenance में क्या देखना है यहां पर देखेंगे लिखा हुआ है 2.2 वोल्ट DC तो आपको maintenance में मल्टिमीटर से चेक करना है कि यहां पर 2.2 वोल्ट DC कि नहीं है अगर दो वोल्ट से नीचे जाती है तो हो सकता है कि कुछ किस्म कार्ड में दिक्कत आ रही है तो आपको कार्ड replace कर देना पड़ेगा या निकाल करके वापिस रिप्लग करना पड़ेगा उसके बाद ट्रॉली प्रोटेक्शन के लिए एक LED दिया हुआ है और सिलेटर ओके यानि कि आपकी ट्रांस्मीट कर रहा है यानि कि आपकी फ्रिक्वेंसी निकाल रहा है तो उसके बाद एलडी ओके एंड फल्स ओके यह सारे LED क्या है ग्लो करेंगी ग्रीन कलर की LED है उसके बाद MLB1 में आप देखेंगे कि आठ LED आठ LED दिया हुआ है MLB1 में और 8 LED MLB2 में दिया हुआ है तो यह किसलिए है इसमें एरर कोड पढ़ने के लिए दिया हुआ है कि अगर कुछ इस सिस्टम में एरर आता है तो जो LED ग्लो होंगी तो LED को हमें अंडर्सेंड करना पड़ेगा देखना पड़ेगा कि कौन सा एरर आया है तो 8 LED दिया हुआ है इसमें 4 उपर की और 4 नीचे की आप देखेंगे तो चार उपर की जो LED है उसको बोलते है एलस्बी और नीचे की चार LED को MSB लेस्बी याने लोवेस्ट सिग्निफिकेंट बीट MSB याने क्या होता है आवाज आ रही है इस सर उपर की चार्व क्या मोलते हैं कि उपर के लोवेस्ट सिग्निफिकेंट बीट तार LED होती है उपर की होता क्या है कि इन दोनों को एड कर देना पड़ता है मैं दिखाऊंगा कि इसकी LED का आप कैसे वैल्यू निकालेंगे और MSB का होता है इसको कैसे कल्कुलेट करना इसका रीडिंग कैसे देखना मैं आपको एक डाइग्राम के द्वारा आपको दिखाऊंगा हो गया इस सिंगिफिकेंट बीट और MSB एन्य जिए इस फेलियर उमॉड में रहेगा तो ऑपकीde की लवाली ग्लॉ करेगी और जब कोई section में गाड़ी नहीं है section clear है तो उस condition में section clear का indication glow करेगा इसके बाद एक event logger card है यानि कि जो भी system में information हो रहा है जो भी system में process हो रहा है तो उसके जानकारी के लिए उसमें information जो है आपकी event log में इकठा हो रही है log यानि क्या होती है information जो भी घटना है इसमें information record होते जाती है और इसको अगर मुझे देखना है तो laptop connect करके यहां पर एक software के द्वारा हम के data को download करके हम देख सकते हैं कि इसके बाद देखिए card number six card number six क्या है modem card modem card का क्या काम है कि एक unit जो आपकी advance के पास लगी है और दूसरी unit कहां लगी है home के पास में तो दोनों communication कैसे करेगा तो दोनों को communicate करने के लिए इसमें modem card लगाया गया है जब भी दो system के बीच में information होता है information को share करना है बेजना है या लेना है तो उसमें modem card लगाना पड़ता है में आपको सर ने पढ़ाया हो कि modem card लगा हुआ है कि नहीं modem card उसमें सर ने पढ़ाया होगा तो वहां पर भी जब information आप एक station से दूसरा station भेज रहे है तो वहां पर आपको modem card लगाना पड़ेगा तो modem card के बिना information एक जगे से दूसरे station नहीं जाएगी तो उसमें आपको transmitter receiver यानि कि यहां की data transmit कर रहा है कि नहीं उसके लिए led glow करेगा transmitter receive कर रहा है कि नहीं वह receiver mode और cd तो यह led भी आपकी continuously glow करती रहेंगी उसके बाद relay driver card relay driver card किसलिए है कि हमारा system system information जब सही होगा तो mlb क्या करेगा command देगा वह रिले driver को और रिले driver क्या करेगा यहां से supply निकालेगा जो कि हमारी वियार रिले है वियार रिले को pick up करने में काम आएगा यानि कि जो रिले ड्राइबर है आप दो रिले वी यार और प्यार रिले को प्रिपरेटरी में अगर रिशेट अप्लाई करते तो प्यार रिले पिक अप होती है और नॉर्मली जब सेक्शन यूनिट जो है इसे डीस उसमें वर्किंग के लिए हमने 24 वोल्ट सप्लाई दिया और 24 ले करके यह क्या करेगा डीसी डीसी कंवर्टर इससे तीन तरह के वोल्टेज निकालेगा प्लस फाइव प्लस 12 और प्लस 24 और साथ में एक आईए सो 15 वोल्ट यानि की आईसोलेटेड 15 वोल्ट भी जेनरेट करता है तो यहां पर टेस्ट पॉइंट दिये गए हैं तो आप मेंटेनेंस में क्या गरेंगे कि इसे आप वोल्टेज को आपको देखना है कि वोल्टेज प्रोपर है की नहीं है डीसी डीसी कर्वाटर अगर कोई भी एससी का फिलियर होता है तो सबसे पहले आप काड़ं के जाएंगे काड़ के जो वोल्टेज़ें उसको पहले प्रोपर करेंगे कि प्रोपर है कि नहीं है प्ल सब्सक्राइस के 15 वोल्ट उसके बाद ACC Card 1 पे आपको 2.2 वोल्ट मिलना चाहिए तो यह पेरामिटर आपको देखना है तो जो आपको transmitter coil और receiver coil है वो कैसे connect होगा तो इसके पीछे आपके कपलर सब्सक्राइब करनेट किया गया अब देखिए कार्ड नंबर वन का क्या फंक्षन है यहां पर कार्ड वाइस यहां पर फंक्षन दिया गया जैसा कि मैंने बताया कि कार्ड नंबर वन त्वेंटी वन किलो हड्च का frequency निकालता है और ट्रांस्मीट करेगा transmitter coil को तो देखिए यहां पर कार्ड नंबर वन से यहां से जो फ्रिक्वेंटी वन किलो हड्च की जेनरेट हुई transmitter को गया और transmitter से क्या हुआ receiver के पास आया और receiver से वापिस आपकी ACC कार्ड को आया तो यही function आपका ACC कार्ड वन का है और सेम का function आपका ACC 2 का है तो ACC 2 में क्या होगा सिर्फ और सिर्फ आपको frequency जो है वो चेंज हो जाएगी यहां पर देखिए यह frequency जो थी कि यह देखिए यह जो फ्रिक्वेंसी यहां पर 23 किलोड जो गई वालेट 21 थी अब ACC 2 कार्ड में 23 किलोड इसलिए दो कार्ड है एक 21 किलोड के लिए एक 23 किलोड के लिए उसके बाद यहां पर देखिए LED के बारे ब्र मताया गया है टीपी कौन किसलिए है ट्रॉली प्रस्टु सप्रेशन सर्किट के लिए इसको यूंष की आगया ट्रॉली प्रोटेक्शन के लिए औसे लेटर Ό,ट्स लेटर एक्ट का क्या है लाश्सेटर इंडिकेशन विल नॉट ग्लो दिरिंग दे ट्रेन मुमेंट इस लेड़ कंटिनु देखे इस लेड़ इंडिकेट दे नॉर्मल वर्किंग आप टी-एक्स कोईल यानि की ट्रांस्मीटर कोईल आपका नॉर्मल वर्क कर रहा है तो ऑसिलेटर ओके कि लाइट ग्लो करती रहेगी अगर ट् मतलब है कि सिग्नल प्रम आरेक्स कोईल इस नॉर्मल यानि कि जो आरेक्स कोईल सिग्नल है नॉर्मली सही आ रही है अगर ऑफ हो गया तो इसका मतलब कीया है या आरेक्स कोएल की केबल चूट गई है खराब है पल्स ओके पल्स ओके का क्या मतलब है दा लीडिकेट नॉर्मल signal for from rx कोइल एद पल्स लेवल इन कार्ड दो क्यानि की आरेक्स कोईल स्सेल प्रोपर आ और जो पल्स लेवल है वह सही कंडिशन में है अगर एलीडी बुझ गई है तो उस कंडिशन में और हो सकता है कि फॉल्टी हो या केबल डिस्कनेक्ट हो गया हो तो आपको चेक करना पड़ेगा तो यह चीज़ आपकी कार्ड में भी है सेम इंफर्मिशन सेम है इसमें भी कि कार्ण नमबर 3 & 4 क्या है MLB1 & MLB2 यानि कि Micro Controller Logic Board Card 1, Micro Controller Logic Board Card 2 मैंने बता है था कि यह प्रोसेसर है प्रोसेसर क्या होता है हर्ट अफ दे सिस्टम यानि कि SSDAC का हर्ट क्या है हर्ट आप दे सिस्टम यानि कि में फंक्शन आपका Micro Controller Logic Board ही है जो आपका पूरा काम करेगा यानि कि प्रोसेसिंग का उसके बाद क्ट्रोलिंग पूरा equipment के उपर MLB1 & MLB2 का ही है अगर दोनों में से एक कार्ट भी अगर खराब हो जाता है फेलियर हो जाता है तो आपका सिस्टम फेलियर मोड में चला जाएगा इसी को बोलते हैं 2 out of 2 आटिटेक्चर यानि कि MLB1 और MLB2 दोनों सही होना चाहिए यानि कि जो information MLB1 दे रहा है वह information MLB2 भी दे रहा है यानि कि double checking करके दे रहा है अगर double checking वाला में एक checking भी खराब हो गया यानि यह कार्ड भी खराब हो गया तो output आपको नहीं मिलेगा अगर दे प्रोसेस्ट डाटा विद दे हिल्प आप सॉप्ट्वेर तो उसके लिए सॉप्ट्वेर डाला गया सॉप्ट्वेर इस्टॉलेशन है और उसी के द्वारा प्रोसेस किया जाता है अगर आपके टी एक स्कॉइल के उपर से गुजरती है तो उसको आइडेंटिफाइगा करता है और डिक करता है कि डियरेक्शन किया है इसका कैसे ओर है कुछ मिलेगा मिलेगा अपर ऑर यह जाएगा कार्ड यहां और यह दोनों काड़ से इंफर्मेशन आपको MLB1 और MLB2 को आता है और यह सारे इंफर्मेशन मिलती है उसके बाद इसके बाद आक्सीलडीटेकटर उसको भी सुपर्वाइज करता है यहां कि इसके बाद की इंफर्मेसन को ऊपूसरे स्ट्राइबолे बिल्ट इंद्ञेक्टे सिन टो से चरगे संद्ड़ीद करें ऐसको से इसकोल के बताएगा कि स्टरब क्लियर है सेक्षेन Agile एटूपाइड है। उसके बाद depends depends on the number of अक्षाल इन दडाइग्से پھर क्या है कौँनٹिंग करेगा जो जटना एक्सलीन हुआ कितना एक्सलाउट हुआ उसको डिटर्माइन करेगा उसको फान उट करके आपको डिस्पलै में दिखा देगा कि कि इसके बाद इसके द्वारा है उसके द्वारा है यहां पर देखिए कि जो इंडिकेशन दिये गए है रोड द्वारा है और दीडी है उसके बारे में आ तो तो इसके बाद रेज़ vendors का जो इडिकेशन क्या Gespr पर देखना के लिएक में सकी कोम आए Magnetrix का लिए पूंत इन्सकुदक इसकी कॉम सा हड्सकाट्र में में बाद दोब है का पाइब का क्लास कि अब बाकी लोग को आवाज आ रही है यह एक मिट द्यान देता हो अलो बाकी लोग को आवाज आ रही है तो कोई समस्य होगी आपके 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 लोग जुड़े हुए सब को आवाज भी आ रही है यह फ्रेस लिंग से पोई मतलब नहीं वहीं लिंक से जुड़े गा फिर से आप एक तो फिर आपको लिसन मोडों में सेलेट करना पड़ेगा माइक्रोफोन नहीं सेलेट करना पड़ेगा लिसन मोडों में सेलेट करेंगे तो आवा जाएगी नहीं प्रावलम होगा नेट का भी दिकत हो सकता है आप ऐसा एक बार मोबाइल को आफ करके ओन करके फिर से लॉग इन कीजिए तो यहां पर आठ एलीडी है अब देखेंगे कि कि यहां पर बीच में पड़ा सा गयप है तो उपर का जो एलीडी का जो मतलब होगा माले उपर अगर तुमने काउंट किया कैसे होगा दो चार मैं आपको एक डियाग्राम में दिखाऊंगा उसमें इसकी नम्बरिंग दी हुई है कि आपको कैसे पढ़ना इसका इंडिकेशन कि यह ब्लोग डाइग्राम पर देख लीजे यह ब्लोग डाइग्राम है जो मैंने आप लोग को हार उनकुमार जबी आवाज आ रही है देखिए यह ब्लोग डाइग्राम है एससडी एसी का तो जो मैंने आपको कार्ड बताया कार्ड नमबर वन एससी कार्ड कार्ड नमबर वन तो यहां पर जो आपका यह देखिए यह आपके ट्रांस्मीटर कोईल है और यह रिसीवर कोईल है तो ट्रांस्मीटर कोईल को क्या होगा एससी वन कार्ड से इंफर्मिशन गया और रिसीवर कोईल से इंफर्मिशन इस तरह से आ गया एससी वन को यहां से ACC1 से information गया और ACC2 से आया यानि कि यह 21 किलोड़्ज जो frequency है गई देखिए आप 21 किलोड़्ज है और यह 23 किलोड़्ज है यहां पर ACC2 कार्ड यानि कार्ड नमबर वन से transmit किया और वापिस कार्ड नमबर वन को आ गया रिसीवर के थुरू कार्ड नमबर टू का transmit किया और रिसीवर के थुरू वापिस इसके पास आ गया इसके बाद यह कार्ड कहां है आपका mother mode के साथ इस्टॉल किया हुआ फिक्स किया हुआ हुआ है तो MLB1 ACC1 कार्ड से जो information है जो भी pulse है कहां गया देखिए यह MLB1 को गया और और सेम कार्ड की information MLB2 को भी गई यानि कि जो भी information होगा card number 1 के पास में वो भी card number3 &4 को जाएगा यानि MLB को जाएगा और card number 2 की information भी दोनों CPU को जाएगा यानि MLB1 को भी गया और MLB 2 को भी जाता है यानि कि जो information आपकी ट्रैक की डिवाइस से मिल रही है वो कार्ड को आया और क्या किया दोनों CPU को information दिया MLB1 को भी दिया और MLB2 को दिया इसी बेस पे क्या करेगा MLB1 और MLB2 देखिए आपस में communicate भी कर रहा है आपस में communicate कर रहा है MLB1 और MLB2 यहां भी देखिए आपस में communication है इसमें उसके बाद क्या करेगा कि MLB1 information क्या करेगा modem को देगा देखिए modem को दिया और MLB2 भी information modem को दिया तो दोनों processor ने information modem को दिया अगर MLB1 का output भी same है अगर yes है और MLB2 का भी output same है तो ही आपको information सही माने जाएगी नहीं तो इसको फेल माना जाएगा यानि कि two out of two architecture क्या बोलते है MLB1 भी जो output दे रहा हुआ सेम होना चाहिए MLB2 भी output जो दे रहा है वो भी विल्कुल same होना चाहिए यह information modem card के द्वारा आपको चला जाएगा SSDAC दूसरा unit में और दूसरा unit को communicate करेगा और communicate करने के बाद अगर लाएगा कि information सही है तो फिर से MLB1 MLB2 communicate करते हैं और आपकी 24 वोल्ट की सप्लाई निकालेगा और से वाइटल रिले आपका फिकप होगा यानि की वी रिले फिकप होगा तो यह एक कि ऐसे function करता उसका blog diagram दिया हुआ हुआ है उसके बाद में देखे DC DC converter है यहां पर DC DC converter कैसे काम करेगा उसको आप 24 वोल्ट की सप्लाई इंपुट देंगे 24 वोल्ट की सप्लाई आपने DC DC converter को दिया और DC DC converter कहां कहां सप्लाई देगा आपकी कार्ड नमबर 1 को देगा card number 2 को दिया card number 3 को दिया card number 4 को दिया उसके बाद card number 5 क्या था relay event card उसको शोड़ दिजिए card number 6 को भी गया modem card को भी गया card number 7 को भी गया relay driver को तो इन सभी card को 24 volt supply जो DC-DC converter है वो जो requirement के अनुसार भेजेगा जिसमें हमारा plus 5, 24 और isolated supply है वो सारे information जाती है तो यह छोटा सा block diagram था यह block diagram आप लोग को समझ में आ गया अगर किसी को डाउट है ब्लोग diagram पे बारे में डाउट है तो पूछ लिजिए फिर से बताऊंगा क्योंकि SSDAC कैसे proper work करता है यह block diagram में very clear है बहुत clear है इसमें यह पूछन दा कि जो पाच वोल्ट बारा वोल्ट जो सप्लाई जाएगी से से सी 1, MLB और मॉडम से में किस को जाएगी सको हो से पहले से यह इस यह स्पेसिफाइए होता है या फिर वो कुछ से distribute करें का सब सब्लाई यह कहीं भी mention किया हुआ तो है नहीं यहां पे और नहीं कोई बुक्स में mention किया है कि सब्लाई कैसे ऩुक्ता है कि इसने इंटर्नली इंट और यहां कि हमारे भॉल्टे से जा उसको किरे जाती है रोड़ को पांच बॉल्ट जाएगी और पर यहां प्रोसेसर प्रोसेसर भी का से आप यह लेकिन डल्याइवर कार्ड आपको 24 जोड़ से काम करें किया डेखिए यहां चुबिसवोंट से करेगा और प्रोसेसर होता है हर एक प्रोसेसर फाइब पर हैं तो फाइब मोट होगे आपका प्रोसेसर के लिए कि ऐसो डिट्र क्या है आपके जो वियां रिले फीकप होती है या तो आइसुलेटेद उप लाइन सप्लाइय से पिक अपूलती है कि यह को एक करने के लिए एक चीत आता है ईसके कि आप च्छकर करना को करना है तो कैसे करेंगे यहां पर आप देखेंगे करने के लिए दिया हुआ है इसमें छोटा पंच के द्वार आपको होल मार्क करना है यह देखें तो यहां पर आपको सेलेट करना है कि आपका रेल दिक जी का है 52 के जी का है 90 केजी का है 90 आर का है खो आपको यहां को लिखा रहा रहा है यहां पर आपको 52 केजी का कौन सा होल है मार्किंग दिया हुआ उसे और तो कुछ प्रॉल्म आरही है प्रैक्टिकली इसलिए तो छिश्टी का जो मार्किंग उसी मार्किंग से करने में सक्सेस्थुली काम कर रहा है कि और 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 सोफ्ट प्रिएक हमेशा अंदर की तरह रहे है याँनि की जो दो ए दो रियर ने बीच में इन साइड वह पॉर्षण होगा वहां पर आपको आरेफिड लाएगए आउट साइड पॉर्शन में ट्रांस्मिटर कोयल लगता है कि लिए रहना यह कुछ डाउट नहीं है देखें यह रियर व्यूंट है इसका बैक साइट से आप देखेंगे तो इस तरह से दिखेंगे रहा है कि आपकी देखेंगे तो एक पावर ऑन और की स्विच दिया हुआ यहां पर एक फ्यूज लगा हुआ है है ना दिख रहा होगा और यहां पर 24 वोल्ट सप्लाई आप देंगे यहां पर एक कनेक्टर रहेगा उसे आपको कनेक्ट करना है उसके बाद आप यहां देखेंगे यह कुछ जंपर सेटिंग है कि यह अ立िम azital drink के लिए है तो जब भी आप equipment को Sutton करते हैं तो आपको देखना है अगर उनिट करने रहे तो आपको देखना पड़ेगा जो मेरा जंपर सेटिंग है जो इकप्रकर पहले से लगा हुआ है उसी अनुसर से मैं सेट करूंगा जंपर सेटिंग को तो काम करेगा तो इसमें दो तरह का है एक एंटरी एंड और एक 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 पास एकजिट एंड याणि कि आपने जो एकप्मेंट लगाना है एकप्मेंट में दोनों सेम रहता है सिर्फ वर vet किया रहेगा मोडम कारड में कुछ का डिफिरिश रहता है एक क्यंपन को आप ऐंट्रेंड बरना सकते हैं उसी क्या सकते हैं क nee năm मोड़्थ में कुछ और सटिंग है वह चेंज करना पड़ आ तोfather वाला इंट्री का मोड में आ जाएगा हुआ है सांज में आया कुछ है हां जी सर यह जो मोडम कार्ड है मोडम कार्ड में एंट्री एंड ओन प्रिशन ने रोप कंडिशन वाला सर वोड़ एक ओन मोन अच्छी एक ओन मोन अच्छी सर हां जी कि दिखाता हूं आपको देखिये देखे डिफॉल्ट फैक्ट्री सेटिंग फ़र जीरो टू फ़र एंट्री एंड जीरो थ्री पर एक्जिटेंट तो पॉजिशन आप स्विचेस है यह आपकी मजरबोर्ड के साथ है उसके बाद एक मोडम कार्ड में भी आएगा सेटिंग वह भी देखना पड़ता है दिखाता हूं आपको कार्ड अगर है यहां पर तो मैं दिखाऊंगा आपको कि देखिए कार्ड आपके पास यहां पर मोडम कार्ड की सेटिंग है तो S1, S2 और S3 यहां पर देखिए लिखा हूआ उपर में सेट दा डिप स्विचेस S2 and S3 कर्रस्पॉंडिंग टू दा एंट्री और एक्जिट एंड तो आप देखेंगे कि जो मोडम कार्ड है मोडम कार्ड में यहां पर देखिए लिखा तो एक्जिट में क्या है फस्ट एंड सेकेंड ऑफ एस टू स्विच का ऑफ एंड और आप देखेंगे तो फस्ट एंड सेकेंड आफ एंड आउन तो रिवर्स एंट्री मोड में और एक्जिट मोड में थोड़ा साथ जमपर से मतलब आपकी जो स्विचेस दिया हुआ है यहां पे इसको ध्यान देना पड़ेगा आप एक ही काड को मोडम काड को एंट्री आज एंड भी बना सकते हैं इस इट क्लियर कि तौह जांज में आ गया ऑब कर दिया और हमने नुट की तरफ कर देए सुविस को कि देखे एक को होगा के पास में आपको देखिए क्या है डेखिए आपको यह स्विच है सटओं तो आपको उन तो दूसरा स्विच अमड़े टीक है यह तो सही है उसके बाद में टाकरी if का है यह जो जब्सेइटिंग है एंट्री एंट का है आपको दिख रहा है यहाँ पर रेट कलर का जो यह ना यह आपकर आपकर यह सेटिंग आपकी एंट्रींड के लिए है एक लागज देखिय फिछ आउप हो जाएगा यह भंप हो जाएगा तो दूसरा कंडिशन महीं रहेगा हो फोड़ क्या होगा यानि कि इस डेवलु वाज क्लियर नहीं किस मताइए कि थी में तो फिर द है कि देखे आपको यहां पर आपको यहां पर वा एक वनने कर जा था वह बोले कि उन्हों ने तो मैंने कर जा था तो मैंने कर जिया था फिर वो उसमें सब्सक्राइब कर देखेंगे जनरली दो स्विचे से डवलू टू और इस डवलू ट्री तो मेरे पास होगा तो मैं तो मोडम कार्ट समझ में आ गया कि इवेंट लॉगर कार्ड के बारे में इंपर्मिशन दिया हुआ है देखें लॉगर कार्ड इस डिजाइन टू कैप्चर एंड श्टोर इंपोर्टेंट डाटा ओफ लोकल एंड रिमोट यूनिट इसमें इंपर्मिशन इकठा होती है आप लैप्टॉप से डाउनलोड क करके डाटा को चेक कर पाएंगे कि क्या इंफर्मिशन है कि इवेंट कार्ड है कि एक चोटी सी बैटरी जैसे कंप्विटर में बैटरी होता है उसी तरह से इसमें चोटा सा सेल लगाया देखिए आप जैसे आपके घर में मेजर करने के लिए जो मशीन लगती है न उसमें चोटा सा से लगाते हैं उसी टाइप का सेल इवेंट लॉगर कार्ड में भी है तो इसको टाइम टू टाइम रिप्लेस करना चाहिए रिप्लेस करने से क्या होगा जब तक सिस्टम ओन कंडिशन में तब तक तो डाटा रहेगा लेकिन जैसे ही आपने सिस्टम को आफ किया तो डाटा ओफ हो जाएगी इसलिए इसमें एक चोटा सा सेल दिया गया है कि आप सिस्टम को आफ भी कर दे तो डाटा स्टोर रहेगी गाइब नहीं होगा जब तक कि आप बैटरी को डिस्कनेक्ट नहीं करेंगे नहीं होती ह्या है कि प्राइं के भार निवा तो कहीं नहीं देख रहा हूं मैं लेकिन सिक्स मन्त rist लिप्लेस कर देना चाहिए कि मुझे एगर कहीं से मिलती है कि किप्ने दिन रिप्लेस करना है तो मैं मैंटहसी करßen और मुंग और देखते मैं कि स्लाइड में कोई अगर में सन हो तो है सब्सक्राइब को मालूम भी नहीं रहता है और साइद लोग जरूरी भी नहीं समझते हैं क्योंकि कभी लैप्टप से इसकी इंफर्मिशन आपने डाउनलोड नहीं किया होगा वह जब कंपनी के स्टाफ आते हैं तभी वह वह देखते हैं जरूरत भी नहीं पड़ती है लेकिन इसमें है कि आप इवेंट लॉगर के द्वारा इंफर्मिशन को डाउनलोड माले जैसे कोई फेलियर होता है बीथे यब हो रहा है को डान आते हैं करने के लिए और क्यों होता है कि आपरियूर अजम को करने जाएंगे और उसमें सिस्टम को आफ कर देंंगे तो सारा रहले जीरो करना पड़ता है न उसी तरह से यह काम कड़ता है जब तक अगर खराब हो गया तो को अपर तक तक तो डाटा रहे गा लेकिन जैसे अफिया सारी डाटा जीरो कि दस मिनट बाद फिर जुड़ेंगे दस मिनट का ब्रेक ले लिए उसके बाद फिर सब लोग जुड़ेंगे इसके तो मैं इसको बंद नहीं करूंगा ऐसी ओन कंडिशन में रहेगा दसमेट बाद जुड़ेंगे कि दुड़ेंगे जाने के बादेंगे इसक देनाओ जुड़ेंगे। झाल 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 इविए लॉक कार्ड के बारे में मैंने बताया अब किसने गुरूप में सेर किया था मोड़म कार्ड जिसमें एक ही स्विच लगी हुई है तो एक ही स्विच में उसी में दोनों का ओप्षन दिया हुआ एंट्री एंड और एक्जिट का यहां पर दो स्विच नहीं है तो कंपनी कभी कभी कार्ड मोडिफिकेशन करते रहती है मैंने फर्स टाइम देखा है वह कार्ड जिसमें एक ही स्विच है मोडम में फिस पर और इंट्रिएंड की तो दो स्विचेस वाला भी कार्ड और एक एक स्विच के साथ भी अपरेट किया जा सकता है तो अबThe जिन्होंने से यह कि धन्यवाद आपका मोडम कार्ड का फंक्शन क्या है मैंने आप लोग बता दिया था एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम को कम्निकेट करने के लिए जो इंफर्मिशन एक युनिट का दूसरे युनिट के साथ फेयर करने के लिए modem card का इस्तेमाल किया जाएगा और modem card क्या करेगा इसको resetting circuit में भी use किया जाता है resetting circuit में यानि कि reset जब करना है system को तो आपकी information एक unit को आती है और दूसरे unit को आप reset करेंगे दूसरे end से लेकिन communication करने के लिए modem card की जरूवत पड़ेगी तो यानि कि resetting circuit में भी आपको modem card की जरूवत है इसमें जो indication है transmitter receiver transmitter क्या है यानि कि transmit कर रहा है signal transmit कर रहा है तो TX की LED गलो करेगी receive कर रहा है तो RX की LED गलो करेगी एक है mode green LED normally remain off यानि कि normally off condition में रहेगा when system is made off and on अगर आपने system को एक बार off किया उसके बाद on किया तो क्या होगा LED क्या करेगा LED गलो करेगा और उसके बाद थोड़ी दिर के बाद again off हो जाएगा वेन system आपका फील्प टेस्ट successfully गंप्लीट कर लेता है यानि कि जब आपने रिसेट किया और रिसेट के बाद test successfully हो गया तो आपका एलीडि क्या है ओफ हो जागा यानि कि MODE LED है एक बार system को आफ आपने off किया और successfully reset के बाद mode LED अपने आप off हो जाएगा अगर कोई error आती है यानि कि error condition में आपने reset applied किया तो mode LED glows and immediately goes off यानि कि reset जब error mode में आपने reset किया कोई error आ गया उसके बाद आप reset करते हैं तो उसमें क्या होगा थोड़ी देर के लिए mode LED glow करेगा और उसके बाद पुरत आफ हो जाएगा तो उसके बाद cd cd यानि carrier detector जब link present रहेगा यानि कि link प्रेजेंट रहेगा जब दोनों equipment communicate कर रहे हैं यानि कि कर रहे हैं कि दूसरा एंड की information आ रही है यानि कि carrier मिल रहा है तो आपका cd led glow करेगा यानि कि यह नॉर्मली जब system work कर रहा है तो cd led glow करेगा tx की glow करेगा rx की glow करेगा और cd मोड की led आफ कंडिशन में रहेगी उसके बाद रिले ड्राइवर कार्ड इट रिसीव दा कमांड फ्रॉम mlb1 and mlb2 यानि कि जो प्रोसेसर है उसको कमांड देगा उसके बाद में ही आपका वीया रिले या पीया रिले पिक अप होगा इसमें इंडिकेशन कुछ दिये गया है रिले ड्राइवर कार्ड में mlb1 और mlb2 का तो जब क्लियर होगा इप ग्लोज वेन mlb1 सेंड डिसीजन अफ देसेक्शन क्लियर और जब सेक्शन क्लियर है तो क्लियर का एलीडी ग्लोज करेगा और जो आप कलॉक का एलीडी देख रहे हैं वह क्या होगा जब फेलियर या उप्यूपाइट कंडिशन में नहीं आपका एम जो सेक्लियर का एलीडी है वह उन इस ब्लोज वेन mlb1 सेंड डिसीजन सेक्शन क्लियर जब सेक्शन क्लियर होगा उस एक लोग काइंडिकेशन दिआ हुआ है वो किसलिय कि दिया होए लूइर में जो अटिकेशन इट्राइश as long as mlb बोज सेंडिंग द्रीड को पलब्ल स्ट तो लियृ ड्राइबर कार्ड को आप को समस्थ भेज रहा है हुआ उसमय आपकी फ्लेस करेगा तो समय आपका clock LED flash करेगा MLB 2 में it glows when MLB 2 it glows when MLB 2 send the decision of section clear and it will be off in MLB 2 send the decision of section occupied or disturbed यह तो clear के लिए दिया है clock के लिए भी same है it flashes as long as MLB sending the clock clock pulses to relay driver card DC DC converter यहां पर देखिए कुछ voltages के बारे में लिखा एक है देखते हैं इन्पुट आप 24 वोल्ट देंगे उसके बाद जेनरेट डिफरेंट वोल्टेजस रिक्वाइर फर वेरिया सर्कित अब देखिए अब देखिए it generate isolated 15 वोल्ट with separate ground to drive external relay मैंने आपको बताया था कि जो isolated voltage है वो VR और PR relay को pick up कराने के लिए है 5 वोल्ट मैंने आपको बताया था CPU 5 वोल्ट से काम करेगा the green LED गेंडिसन provide against each DC voltages goes off in case of voltage goes out of range तो जो LED गलो कर रहे है 5 वोल्ट के सामने plus 5 के सामने LED गलो कर रहे है plus 12 के सामने तो जो voltages range के बाहर अगर या कम हो गया या जादा हो गया तो उस condition में क्या होगा LED ओफ हो जाएगा तो अगर आप equipment के पास गया कोई LED बुझे होई देखें तो immediately voltage चेक करें और अगर card में problem है तो card को replace करने की व्यवस्था करें उसके बाद देखें reset box है reset box कहां लगाया जाएगा station master room में कि अगर SSDAC fail होता है तो fail होने के समय reset apply करने के लिए तथा section of clear occupied दिखाने के लिए और will counting आपको इसमें दिखाएगा कितना axle in हुआ कितना एक्सल आउट हुआ है और यहां पर दो इंडिकेशन भी दिया है section clear के लिए screen section occupied के लिए red और एक counter दिया गया है कि आपने अगर reset किया है तो देखने के लिए इसके बाद में list of 10 error देखिए यहां पर एक red button के पास में देखिए list of 10 recent error codes are stored in error log entry तो 10 error code जो है last 10 error इसमें store रहते हैं और उसको आप अगर देखना चाहें कि क्या error था last 10 error को आपने देखना चाहें तो आपको करना क्या पड़ेगा आपको reset button को 10 second के लिए press करना है और छोड़ देना है तो जब देखेंगे तो उसमें 10 errors will be displayed with time and date यानि कि उसमें last 10 error जो हुए थे वो date और टाइम के साथ आपको हो जाएगा और रिसेट करने के लिए क्या करना अस्टेशन मास्टर की को टर्न करके प्रेस करना है और रिसेट बटन को भी प्रेस करना है तो आपको रिसेट अप्लाइड होता है जब आप रिसेट अप्लाइड करोगे तो कितनी वोल्टेज लोकेशन में जाती है कि एक्यूप्मएंट को रिसेट करने के लिए को बताएंगे और hanra वेरीगुट 48 वोल्ट जाती है तो हमने हां इस चोफीस वॉल्ट दिया रिसेट बॉक्स में हैं जो हम सप्लाई देते हैं उसके अंदर मैं एकार्ड लगा हुआ है वो कार्ड क्या करेगा 24 वोल्ट को 48 वोल्ट में करेगा और वो 48 वोल्ट को लोकेशन में देता है कि यह 48 वोल्ट बेजने के पीछे क्या मकसद है 48 के जगे 24 वोल्ट क्यों नहीं बेजा अगर हम 24 वोल्ट भेजते तो यह कार्ड लगाने की कार्ड का एक्स्ट्रा जरुवत नहीं पड़ता तो यह 24 वोल्ट नहीं भेज़के हम 48 वोल्ट रिशेट वाक्स से क्यों भेज़रें लोकेशन में 24 वोल्ट से भी तो काम हो सकता था इसके पीछे एक ही मकसद है कि जो अगर वहां पर रिशेट 24 वोल्ट से हो जाता तो हो सकता है कि कुछ तो अपनाते हुए 24 वोल्ट रिष्ट लोकेशन से दे दे और सिस्टम को रिषिट करा दें इस वज़ए से क्या है कि रिषिट के लिए जो अड़ तालीस वोल्ट है प्रोपर वे में एसम रूम से जाये क्यों कि 48 वोल्ट की फैसलिटी हमारे लोकेशन में है ही नहीं 48 की तो ह इस वज़े से कि कोई सब्सक्राइब करें कोई अप्लाएं नहीं इस वज़े से 48 वोल्ट को दिया गया है कि आप डारेक्टली रिशेट जो है लोकेशन से ना कर पाएं किसी भी तरह से कोई पॉसिमिलिटी ना हो कि 24 वोल्ट अगर सप्लाई गलती से भी रिशेट के साथ में आपको मिल जाता है तो रिशेट नहीं होना चाहिए और दस देखने के लिए आपको समझ में आ गया होगा तो कैसे देखेंगे मैं पूछूंगा एक करके सचिन कुमार आप बताएं सचिन कुमार मुझे दस एरर देखना है तो कैसे देखूंगा लाज रिशेट बटन को सब्सक्राइब करेंगे हाँ जी वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड उपेंदर रियादा जी माई कौन करें उपेंदर रियादा माई कौन कीजिए कि उपेंदर रियादा बात करें माई कौन करने के लिए आप देखेंगे स्क्रीन में एक हाथ का निशान है उसके राइट साइड में फोटो बनी है उसको क्लिक कीजिए ब्लू होने पर ही आपके माई कौन हो पाएगा और बात कीजिए कि उपेंदर रियादा हो आवाज नहीं आ रही है कि कोई बात नहीं कि भानु प्रताप सिंहां सिना जी आप बताइए रिसेट करने के लिए रिसेट बॉक्स में क्या करना पड़ेगा बात प्रताप सिना बताइए ये आप जारिए बानु प्रताप बात फ्रताप आप जारिए बोलने पर रिप्लाई करना चाहिए अगर नहीं आ रहा है तो आप सीख लिजिए कि कैसे रिप्लाई करना है क्योंकि कैसे माई कौन करना है कैसे बात करना है कि आप लोग तो जूडते नहीं है कब कर्सक्राइब तो हो सकता है कि आप लोग को ना पता हो अगर नहीं पता है कि किसी से स्थीक लिया कीजिए और जुडिए उसमें उल्फेंद्रियादो ने हैंड रेज किए अंजी बोली जो तबखे हैं कि उपेंद्रीयादोजी हैंड के सब्सक्राइड में गते की य Hoffman का एज प्टन हम उसको क्लिक कीजिए भूक क film है अग कि आपी आपने उसके possession मायक कर्के आपनोगता उसको क्लिक करें मैं जा रही है जैंडोगत है अप्राइब क्या रहा है केमरा उनकी है शायद उन्होंने है आवाज आ रही है कि अब बीडियो दिखा रहा है सब नहीं एक्षिनिको मालूम नहीं पढ़ रहा कि कैसे ओन करना है क्योंकि पर रेज हैंड किया उसके बाद दो छोड़ करके कैमरा आउन किया माइक का बटन है एक हाथ कर रहा है यह यह भी हो सकता है चले कोई बात नहीं कोई बात नहीं कई का आपने ठीक है कि यह रिशेट बॉक्स के अंदर का बोर्ड है कि रिशेट बॉक्स के अंदर एक बोर्ड लगा हुआ है तो देखें रिशेट कैसे होता है रिशेट करने के लिए क्या है 48 वोल्ट आपने क्या दिया है लिए लिए रिशेट बॉक्स को आपने 24 वोल्ट की सप्लाई यहां पर दिखें tehdए अपने 24 वोल्ट की सप्लाई देरखी है इस वोल्ट की सप्लाई हं डिशेट बॉक्स को गई क्या है एकится डिशेट अपस्समें wrapped लगा हुआ है कपिल जी आवाज आ रही है कि अंद दिखाई दूरेकर ठीक है तो 24 वोल्ट आपने इन्पुट दिया और 24 वोल्ट से 48 वोल्ट कैसे होगा आपने यहां पर देखाred 48V और यह 48V क्या होगा आपकी Location पर जाती है लेकिन Location पर जाने के पहले क्या है तो जब आपका पिक अप है उस समय आपने अगर पूश बटन रिशेट बटन का प्रेंस भी किया तो कोई फरक नहीं पड़ेगा क्यों नहीं फरक पड़ेगा तो फोटी वोल्ट एक्स्टेंड भी हुआ तो वीपी आर्म तक आकर करुख जाएगा एक्स्टेंड नहीं होगा तो कोई फरक न कि क्लियर हुआ कि रिप्लाई करें उसके बाद इन से पास सेकेंड जो आपको बटन प्रेस करके रखना है उसके लिए देखिए आप एक सर्किट दिया हुआ है थ्री टू फाइज सेकेंड टाइमर सर्किट यह जो अपने बटन करना थ्री टू फाइज सेकेंड उसकेंड वह तरकिट है यहाँ पर देखिए यह कैसे जाएगा चौविस वोल्ट आपकी जब आपने प्रेस किया तो पीपी और ईले रिले का कंटेक्ट दिया हुआ है तो यह तो ड्रॉप कंटक्ट होना चाहिए इसमें यहां पर द्रॉप कंटक्ट होना चाहिए यह त्री तू फाइश स्रकृट दिया हुआ है जब आप फीन से पांच सेकेंड तक ट्रेस करके रखो तब हमें तो रिसेट होता है तो उसकी लिए हां पर रखा रखांग तो ब्रॉप करका आप तो यह रिसेट सरकृट है कि और इसमें यह यह पईरामेटर से आप लोग को मेजर करने है जब आप मेंटिनेंस में जाएंगे तो मेंटिनेंस में आपको क्या क्या पैरामेटर लेने अपको इतनी वोल्टेश तक दिया हुआ 19.2 से 28.8 और त्रांस्मिटर को जाएगा 30 से 40 वोल्ट एसी मिलेगा और त्रांस्मिटर को जाएगा 30 से 40 वोल्ट और रिसीवर कोयल का मिलेगा 600 मिलेगा अगर मोडम लाइन पर चेक करेंगे तो 400 मिली वोल्ट से ज्यादा मिलना चाहिए और एससी वन एससी टू में मैंने जो वोल्टेज के लिए देखा था अगर विल नहीं है उसके उपर में यानि कि टी एसको आरे स्कॉल के विल नहीं है तो दो से लेके चाहिए उसके बाद सबर्टेख्शन डिभाइस लगाए गया है कि असथी युणिट को चाहिए यानि तो आपका जो मोडम लाइन रिशेट-वोल्ट इज और सो उसमें आपको तीनों में लगाना जरूरी है 24 वोर्ट पावर सप्ल आइ में 48 वोल्ट रिशेट सय ब्लाइन में लोडम कनेक्शन में और मिल्ल मिल्यक्शन Catal caric लोकेशन बॉक्स में इंस्टॉल करेंगे और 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 इसेट बॉक्स पे इंपुट में भी आप इस पीडी को इंस्टॉल करेंगे इस पीडी क्या होता है सर्फ प्रोटेक्शन डिवाइस यह इस टाइब का एक्टिपेंट रहेगा जो आपकी यहां पर टर्मिनल्स लगे वहीं पर इसको इंस्टॉल किया जाएगा लगाया जाएगा कि यह देखिए पढ़ने के लिए मैंने आप लोग को बताया था कि यहां पर चार एलीडी दिया हुआ है लेडी लेश्वी चाहर एमस्वी इसको पढ़ने का तरीका क्या है देखिए पहला जो है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ इस टैप से है इसकी वैलू जो है कि यह अच情त प् sequ economists इसका दो हुआ है उली शीज्ड है है इसकी जो हैं कि यह इसकी थीजड़ोग उलीड़ दो ते अ? के यह त? अब्र आवाज नहीं आरी है अब्र आवाज आरी है है अब्र आरी है हे अबार नहीं कर दो आ रही है से भाजी अब आ रही है ये सकता है टीक है तो जहां पर देखी इसका वैलू कैसे पढ़ना है एक है तो एक पढ़ेंगे दो है तो दो पीन के जगा चार और चार के जगा आठ यानि एक दो चार एक दो चार आठ और पांच के जगा दस चेज के जगा बीस साथ के जगा चालिस और आठ के जगा एक मेंट हाँ उसके जगा असी यानि एक दो चार आठ दस बीस चालिस असी तो यह वैलू रहेगा अगर मान लिए मानले कि जो एली डि गलो कर रही है कि यह तीन और चार यह तीन और च्षे आप उसका मेंट क्या होगा टीन का होगा जो ए और चिका जाए 20 adviser compile प्लॉस बिस क्या होता है चोबीस तो iar no. 24 आपको पढ़ना पढ़ेगा है है मैं फिर से बताता हूँ क्यों सिर पांच नंबर को दस फिर से मैं बोलता हूं एक नंबर को 1 दो नंबर को दो ठीन नंबर को चार चार नंबर को आच या निक है ये 40, 10, 20, 40 और यह 80 तो यह इसकी वहलू है, मानले कि LED नमबर 3 गलो कर रही है और LED नमबर 6 कर रही है, तो 3 का वहलू कि इतना हुआ, 3 का वहलू 4 होता है और 6 का value कितना हुआ 20, तो दोनों को जोड़ देना है, उपर वाला और नीचे वाला value को जोड़ देना है, तो 3 पे जो value है 4, प्लस 6 पे value हो गया 20, तो 1, 2, 4, 4 प्लस 20, 24, तो 3 पे value हो गया कितना है, चार और 6 पे value हो गया 20, तो 4 और 20 यानि 20 को जोड़ देना है, यानि ALSB में जो value आएगा, उसको MSB के साथ add कर देना है, तो वही error आजाएगा, ठीक है, टी टाइम के बाद मिलता हूँ, चाय आगे है, चाय पी के आते हैं फिर, झाय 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 झाल झाल